तो देखिए स्टूडेंट क्या कहा जा रहा है, एपी में दी गई है का कौन सा पद उसके चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, ठीक है। हम मान ले रहे माना माना श्रेणी का श्रेणी का यनवा पद। अब जो श्रेणी का यनवा पद होता है उसको किससे डिनोट करते हैं, ए एन से, ठीक है। ए एन जो है वो चौवनवें पद से, चौवनवें पद को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ए फिफ्टी फोर से, क्या है, एक सौ बत्तीस अधिक है, बस हो गया। तो तो स्टूडेंट इसको हम क्या करेंगे, इसको हम ले लेंगे समीकरण नंबर एक, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आप लोग ध्यान से देखिए, यहाँ से हमें देखने से पता चल रहा है श्रेणी से कि जो श्रेणी का प्रथम पद है वो ए बराबर तीन है। अगर हम लोग डी की बात करें तो डी देखिए क्या निकाल, कैसे निकाल सकते हैं, पंद्रह माइनस तीन करेंगे तो हमें डी मिल जाएगा। तो हमने पंद्रह माइनस तीन किया तो हमारे पास बारह आ गया, तो डी का मान बारह हो गया, ठीक है। अब आप लोग ध्यान से देखिए, क्या हम चौवनवा पद निकाल सकते हैं? हाँ, हमारे पास फॉर्मूला होता है ए एन का, A N is equal to होता है A plus N minus one of D, ठीक है। तो अब हमें एन बराबर यहाँ पर हम चौवन रख रहे हैं, तो यहाँ पर आप एन बराबर चौवन रखिए तो A fifty four is equal to क्या आ जाएगा, देखिए ए का मान तीन रखा प्लस एन, एन का मान रखना है चौवन माइनस वन ऑफ डी, और डी का मान बारह रखिए। देखिए थ्री प्लस चौवन में से हमने एक घटाया तो हो गया तिरपन, और यहाँ पर गुणे में बारह। सॉल्व करिए, थ्री प्लस बारह तीन छत्तीस के छः हासिल तीन, बारह पंचे साठ और तीन तिरसठ, बारह तीन छत्तीस के छः हासिल तीन, बारह पंचे साठ तीन तिरसठ। तो यहाँ पर जो हमारा ए फिफ्टी फोर है, देखिए क्या आ गया, छः सौ छत्तीस में हमने तीन जोड़ा तो हमारे पास क्या हो गया, छः सौ उनतालीस। तो ए हमारे पास क्या आ गया, ए फिफ्टी फोर आ गया, ठीक है। तो स्टूडेंट ए जो हमारा ए फिफ्टी फोर आया है, ए फिफ्टी फोर का मान हम लोग समीकरण एक में रखेंगे और यहाँ से जो हमारा ए एनवा पद है उसका मान क्या होगा, हम लोग ए एनवे पद का मान भी निकाल लेते हैं। चलिए लिखिए A fifty four is equal to छः सौ उनतालीस समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर तो रख दीजिए। तो यहाँ पर रखिए, देखिए ए एन का मान हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से छः सौ उनतालीस यहाँ पर रखिए प्लस एक सौ बत्तीस। अब यहाँ पर देखिए नौ दो ग्यारह के एक हासिल एक, और हमने तीन में एक जोड़ा चार तीन सात, और छः एक क्या हो गया, सात हो गया।
चेक कर लीजिए, नौ दो ग्यारह के एक हासिल एक, तीन में एक जोड़ा चार, तीन सात छः एक सात। तो जो हमारा ए एन का मान कितना आ गया, सात सौ इकहत्तर। और स्टूडेंट हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, A N is equal to क्या होता है, A plus N minus one of D. यहाँ से ए एन का मान हमने कितना निकाला, सात सौ इकहत्तर। तो यहाँ पर आप सात सौ इकहत्तर रखिए। श्रेणी का जो प्रथम पद है उसका क्या मान है, थ्री। तो हमने यहाँ पर थ्री रखा प्लस एन। तो देखिए एन का मान तो हमें निकालना है और निकाल करके बताना है कि जो एनवा पद है वो चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस अधिक है। आप लोग इस ए एन के स्थान पर डायरेक्टली इसको भी रख सकते थे, लेकिन यहाँ पर हमने मान निकाल के रख दिया तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सॉल्व करने में आसानी मिलेगी, हमने मान ही निकाल के यहाँ पर रख दिया है। इंटू में डी, डी का मान क्या है, बारह है। अब इस तीन को इधर भेजिए, सात सौ इकहत्तर माइनस तीन एन माइनस वन इंटू में बारह। देखिए घटाइए, ग्यारह में से तीन घटाए आठ, तो यहाँ पर क्या बचा है छः और यहाँ पर सात, is equal to N minus one. ये बारह यहाँ पर मल्टीप्लाई के साथ है, यहाँ पर भेजा डिवाइड के साथ, काट दीजिए इसको, तो बारह छः बहत्तर, छः बार जाएगा, बारह छः बहत्तर, चार छिहत्तर, ये हो गया अड़तालीस, बारह चौके अड़तालीस, ठीक है। और यहाँ पर आ गए एन माइनस वन। चलिए N minus one is equal to चौंसठ, एन बराबर क्या हो जाएगा, चौंसठ प्लस वन बराबर पैंसठ। तो स्टूडेंट जो हमारा श्रेणी का पैंसठवां पद होगा, लिखिए लिखिए अतः श्रेणी का पैंसठवां पद, जो पैंसठवां पद है वो चौवनवें पद से, चौवनवें ए फिफ्टी फोर से एक सौ बत्तीस अधिक होगा। तो स्टूडेंट इस तरीके से ये जो हमारा Question नंबर इलेवन था हमने इसको सॉल्व किया।